दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। राहुल गांधी, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष, जो Bharat Jodo Yatra पर इस समय तमिलनाडु से गुजर रहे हैं, उन्होंने शुक्रवार की सुबह अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारी बातें कही भारत यात्रा के अपने मकसद पर, क्यों ये Bharat Jodo Yatra कहला, कहला रही है, इसके क्या मुख्य उद्देश्य हैं, कैसे ये यात्रा सिर्फ कांग्रेस पार्टी की यात्रा नहीं है बल्कि एक ऐसा अभियान है जिसमें वो हर तरह के लोगों को जोड़ना चाहते हैं जो भारत को बचाना चाहते हैं, जो भारत के सामाजिक ताने-बाने की रक्षा करना चाहते हैं, जो डेमोक्रेसी को हर हालत में सुरक्षित रखना चाहते हैं। इन पर बहुत सारी बातें उन्होंने कही। लेकिन दोस्तों, आज NewsManthan में हम एक ऐसी खास बात पर चर्चा करेंगे जो अनायासी उनके मुंह से एक पत्रकार के सवाल के जवाब में निकल गया। वो क्या है दोस्तों? ये खबर है कि उन्होंने कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, जो पिछले कई वर्षों से एक रेगुलर प्रेसिडेंट पार्टी के पास नहीं है, सोनिया गांधी, उनकी माताजी काफी समय से अंतरिम अध्यक्ष के रूप में पार्टी का संचालन कर रही हैं, तो एक पूरी पूर्णकालिक या स्थायी तौर पे इलेक्टेड पार्टी प्रेसिडेंट बनाने की जो कार्रवाई चल रही है वो 17 अक्टूबर को कल्मिनेट करेगी, यानी 17 अक्टूबर को कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिलेगा जो अंतरिम नहीं होगा, जो पूर्णकालिक होगा, जो नियमित होगा और जो निर्वाचित होगा। सोनिया गांधी निर्वाचित नहीं थी, उनको प्राधिकृत किया गया था। तो दोस्तों, क्या होगा उसमें? राहुल गांधी ने आज, अरे शुक्रवार को, माफ कीजिएगा, राहुल गांधी ने शुक्रवार को साफ शब्दों में कहा कि कांग्रेस पार्टी को राष्ट्रीय अध्यक्ष मिल जाएगा जिस दिन उसका चुनाव होगा, यानी 17 अक्टूबर को। अगर वो चुनाव नहीं लड़ेंगे तो वो बता देंगे कि उन्होंने चुनाव क्यों नहीं लड़ा।
उन्होंने ये नहीं कहा कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, उन्होंने ये भी नहीं कहा कि वो चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उन्होंने अब पत्रकार के सवाल के जवाब में ये कहा कि उन्होंने ये तय किया है कि चुनाव अगर वो नहीं लड़ते हैं तो पत्रकारों को यानी मीडिया के समक्ष आकर वो कहेंगे कि उन्होंने चुनाव क्यों नहीं लड़ा, चुनाव क्यों नहीं लड़ा, इस पर बहुत जोर था। बड़ी दिलचस्प बात यह है। और संवाददाता लगातार उनको कुरेद रहे थे कि वो साफ-साफ बताएं कि क्या राष्ट्रीय अध्यक्ष वो बनने जा रहे हैं कि नहीं, क्योंकि पार्टी में बहुत सारे लोग, अनेक प्रांतीय प्रेसिडेंट, अनेक प्रांतीय यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट, तमाम फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन के लोग चाहते हैं कि राहुल गांधी ही पार्टी के नए अध्यक्ष बने, जिससे कि पार्टी को आगे बढ़ाया जा सके। और रथ यात्रा पर हैं, उनके इर्द गिर्द पूरी पार्टी चल रही है, इसलिए लाजमी है कि उनको ही पार्टी प्रेसिडेंट बनाने की चर्चा पूरे पार्टी में चल रही है। लेकिन जिस तरह शुक्रवार को राहुल गांधी ने इस सवाल पर रिएक्ट किया, उससे दोस्तों अभी तक, अभी तक मैं कह रहा हूं कि जो संकेत मिल रहे हैं कि वो ये कि राहुल गांधी संभवतः पार्टी प्रेसिडेंट का पद स्वीकार नहीं कर सकते हैं। अदरवाइज वो ये क्यों कहते कि अगर 17 अक्टूबर को पार्टी अध्यक्ष के रूप में वो नहीं सामने आते या नॉमिनेशन के समय वो अपना नामांकन नहीं करते तो उसी समय पता चल जाएगा कि पार्टी प्रेसिडेंट वो बनेंगे या कोई और बनेगा। और फिर वो आपको बुलाकर, आपको यानी पत्रकारों को बुलाकर बताएंगे कि उन्होंने चुनाव क्यों नहीं लड़ा था। तो चुनाव क्यों नहीं लड़ा, इस पर इतना उनका जोर था, इसका मतलब साफ है कि वो चुनाव न लड़ने का लगभग मन बना चुके हैं। कोई संयोग, कोई खास बात ही होगी कि वो चुनाव लड़ जाएं और फिर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाएं, लेकिन अभी तक के संकेत Bharat jodo yatra में जो मिल रहे हैं, जो पत्रकार राहुल गांधी के साथ चल रहे हैं और जिस तरह की ब्रीफिंग उन्होंने शुक्रवार को की है, उससे संकेत बिल्कुल ठोस है कि पार्टी प्रेसिडेंट पर के पद पर वो नहीं नियुक्त होना चाहेंगे और वो पार्टी में एक तरह के ऐसे केंद्र के तौर पे, एक ऐसी शख्सियत के तौर पे काम करेंगे जो पार्टी नेताओं के अलावा अन्य जो पॉलिटिकल सोशल फोर्सेज हैं सबको गोलबंद कर सकें, एक ब्रॉडर फ्रंट के तौर पे, एक ब्रॉडर अलायंस के तौर पे एक उभार पैदा कर सकें, जिसके बारे में उनका कहना है कि किसी भी पार्टी में आज भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने की, उसको चैलेंज करने की सबल ताकत नहीं रह गई है, इसलिए हमें नए फॉर्मेट पर सोचना पड़ेगा, नई वैचारिकी को ईजाद करना पड़ेगा। ये बातें वो शुरू से कह रहे हैं। तो क्या ये माना जाए कि पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर जो चर्चा है कि क्या कांग्रेस को नए अध्यक्ष के रूप में, राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में राजस्थान के मुख्यमंत्री जो मौजूदा हैं अशोक गहलोत, क्या वो मिलने जा रहे हैं? दोस्तों, संकेत काफी हैं कि अगर राहुल गांधी राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बनते तो अशोक गहलोत ही पार्टी, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे, क्योंकि उनके नाम पर व्यापक सहमति उभर सकती है। इसके दो कारण हैं। पहला कारण यह है कि वो पार्टी के ज्यादातर जो बड़े नेता हैं, प्रांतीय अध्यक्ष हैं, मुख्यमंत्री हैं, भूतपूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनके बीच सबसे अधिक स्वीकार्य हैं, सबसे अधिक एक्सेप्टेबल हैं गांधी नेहरू परिवार के बाहर के नेताओं में, सबसे वरिष्ठ भी हैं। और दूसरा कारण है कि दोस्तों, वो भारतीय समाज में जिसे ओबीसी कहते हैं, अदर बैकवर्ड कम्युनिटी, पिछड़े वर्ग से आते हैं और जिस तरह के वर्ग से आते हैं वो भारतीय समाज में उत्तर और मध्य भारत ही नहीं दक्षिण में भी उसकी बहुतायत है। तो RSS ने अपने पॉलिटिकल मुखड़े के तौर पे 2014 में जिन नरेंद्र मोदी को सामने किया और जिन्होंने पहली दफा चुनाव में 2014 के उसके पहले 13 में अपने आप को अपने आप को ओबीसी नेता घोषित किया था, ओबीसी समाज से आने वाले नेता के तौर पे घोषित किया था, उसका एक कड़ा जवाब, एक तरह का एक तरह का अप्रोप्रिएट एक तरह का जवाब कांग्रेस पार्टी दे सकती है ओबीसी समाज से आने वाले नेता को सामने लाकर, और वो होंगे अशोक गहलोत। तो क्या ये माना जाए कि अशोक गहलोत न सिर्फ कांग्रेस के अध्यक्ष के तौर पे बल्कि भावी, भावी प्रधानमंत्री के एक उम्मीदवार के तौर पे भी सामने उभर सकते हैं? दोस्तों, अभी ये कहानी सिर्फ अटकलों की है, सिर्फ संकेतों पर आधारित है, लेकिन राजनीति में अटकलें और संकेत बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और राहुल गांधी जिस तरह का संकेत दे रहे हैं उससे इन अटकलों को बल मिल रहा है कि अशोक गहलोत कांग्रेस पार्टी के अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के काफी उनकी संभावना बन, बढ़ गई है। और हो सकता है कि अगर गठबंधन, अगर अलायंस विपक्ष का कांग्रेस के साथ बनता है एक व्यापक व्यापक गठबंधन, तो उसमें भले ही किसी एक नाम की चर्चा न की जाए, किसी एक नाम को पेश न किया जाए, लेकिन कांग्रेस अपने दिमाग में जरूर रखेगी कि अगर वो सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरती है और गठबंधन जीतने की स्थिति में होता है तो बहुत संभव है कि गांधी नेहरू परिवार से प्रधानमंत्री के तौर पे किसी और को न उभार उभार कर जिस तरह मनमोहन सिंह को एक समय सामने रखा गया था 2004 में, ठीक उसी तरह से अशोक गहलोत को भी सामने रख सकती है कांग्रेस पार्टी। ऐसा बहुत सारे कांग्रेस के इनसाइडर भी मान रहे हैं। तो दोस्तों, NewsManthan में आज हमारी कांग्रेस पार्टी पर यह खास पेशकश। अगले सप्ताह हम किसी दूसरे news पॉइंट पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।